नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है technology updates के एक नए एपिसोड में। आइए बात करते हैं टेक्नोलॉजी में क्या नया चल रहा है। सबसे पहले खबर निकल कर आ रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और generative ai से। भारत सरकार में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डेटा एक्सेस पर बैन लगने वाला है, यानी कि कोई भी generative ai हो, चाहे चैट जीपीटी हो या बार्ड हो या बिंग का एआई हो, वो भारत के लोगों का पब्लिक डेटा एक्सेस शायद आप नहीं कर, अब नहीं कर पाएगा। तो ये जो, अ, personal data protection bill है जो 2023 में अभी आना है, इसकी न्यूज़ निकल कर आई है कि इसमें शायद रोक लग जाए कि जो पब्लिकली डेटा पब्लिक का है अभी, उसे generative ai यूज नहीं कर सकती, क्योंकि भारत के लोगों का डेटा है और जो generative ai बन रहा है वो भारत का नहीं है, वो बाहर के देशों का है या कहीं का भी है। तो वो ऐसे ही किसी का पब्लिक डेटा इस्तेमाल नहीं कर सकता किसी दूसरे कंट्री के लोगों को इंफॉर्मेशन देने के लिए। तो इसके ऊपर काफी वाद विवाद चल रहे हैं। ये एक ड्राफ्ट वगैरह कुछ आया है जो कि पक्का बिल बन जाएगा और ये बहुत ही जल्दी आने वाला है। इसका मतलब है कि एआई भारत की इंफॉर्मेशन को लेकर मैनिपुलेट नहीं कर सकेगी या लोगों को ऐसे पब्लिकली नहीं दिखा पाएगी। अगला अपडेट निकल कर आ रहा है शाओमी की तरफ से कि शाओमी, देखो भाई, 18,000 रिटेल स्टोर है इनके। इसका मतलब पूरे कंट्री में 18,000 स्टोर है जहां पर आप जाके लोकल मार्केट से अपने शाओमी के या रेडमी के कोई भी डिवाइसेस खरीद सकते हैं। आपको पता होगा कि शाओमी की जो सेल्स है वो बहुत रॉकेट पकड़ रही है और सैमसंग इतना अच्छा मार्केट में नहीं कर रही है रिटेल स्टोर की बात करें तो। तो 34% यानी 34% जो भी रेडमी की सेल्स आती हैं वो रिटेल स्टोर से आती है। तो उन्होंने सोचा है कि भाई अब ऑफलाइन जो स्टोर्स हैं उनको भी हम इंक्रीज करते हैं ताकि लोग जो फोन खरीदे वो ऑफलाइन स्टोर अपने शाओमी स्टोर से जाकर खरीद ले। और आपको पता भी होगा कि, अ, जो नथिंग फोन 2 जब आया है तो उसके ऊपर एक्सपीरियंस स्टोर वगैरह भी भारत में खुलने की खबर आ रही है। तो अब जो फ्यूचर होने वाला है वो शायद अब ऑनलाइन फ़ोन खरीदने का नहीं है, एक ऑफलाइन मार्केट, एक हब, एक शॉप, एक शोरूम का है जहां पर जाकर पहले की तरह लोग चीजें खरीद पाएंगे। अगली खबर आ रही है एंड्रॉयड के नियर बाय शेयर से। आपको पता होगा एंड्रॉयड का जो नियर बाय शेयर फंक्शन है, इसके आने के बाद जियो स्विच, शेयर करो और ये जितने भी शेयर ऐप थी जिससे आप डेटा एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में डाल सकते हो बेसिकली, वो पिट गई, उन्हें कोई नहीं पूछ रहा, क्योंकि ये एकदम ऑफिशियल चीज़ है नियर बाय शेयर, जिससे आप अपने लैपटॉप, कंप्यूटर और मोबाइल, लैपटॉप, मोबाइल, पीसी, इसमें डेटा आराम से भेज सकते हो। प्रॉब्लम ये है कि कई बार आप जब नियर बाय शेयर ऑन कर देते हो तो आपका सामने वाला डिवाइस डिटेक्ट नहीं होता। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अब बीटा जो वर्जन है उसमें क्यूआर कोड देखने को मिलेगा, यानी कि आप जिस डिवाइस में भेजना चाहते हैं उसका क्यूआर कोड स्कैन कीजिए और उसको स्कैन करने की, डिवाइस को फाइंड आउट करने की कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट आप कोई भी फाइल बहुत ही फास्ट सेंड कर सकते हो। जिन लोगों को डेटा फास्ट सेंड नहीं होता है नियर बाय शेयर से, आप सेटिंग में जाकर वाईफाई ओनली कर लीजिए और आपकी डेटा इतना फास्ट ट्रांसफर होगा कि आप बाकी सारी फाइल शेयरिंग, अ, जो ऐप्स है उनको भूल जाएंगे। अगली खबर आ रही है Realme Pad 2 से। आपको पता होगा मेरे पास एक Realme Pad है, काफी अच्छा टैबलेट है, बहुत स्लीक है। अभी उसका Realme Pad 2 आने वाला है जो कि 2K resolution के साथ आने वाला है। मतलब ये, अ, टैबलेट होगा जिसकी जो स्क्रीन है वो एकदम हाई क्वालिटी स्क्रीन होगी।
19 जुलाई का इसका लॉन्च है, तो अगर आप टैबलेट वगैरह खरीदना चाहते हैं तो आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। ये कोई स्पॉन्सर्ड पोस्ट नहीं है, मैं आपको बता दूं, बट क्योंकि मैंने इसका Realme Pad 1 खरीदा था, बहुत ही अमेजिंग टैबलेट था वो, तो इसका सेकंड पार्ट भी कुछ देखने लायक हो सकता है, तो you can take that as an option, तो आप देख सकते हैं अगर आप लेना चाहते हैं तो। अगली खबर आ रही है यूरोपियन यूनियन और आईफोन से और बाकी सारे फोन से। ऐसा हो सकता है कि बाजार में जो नए फोन आए अब वो रिप्लेस करने वाली बैटरी के साथ है, जो रिमूवेबल बैटरी के साथ आए। यूरोपियन यूनियन ने कहा कि आईफोन या कोई भी फोन, हमारे यहाँ वही फोन चलेगा जिसमें आप बैटरी रिमूव करके नई बैटरी लगा सकते हो। ये बहुत फायदे वाली बात भी है। आपको पता होगा जो पहले फोन आते थे उनकी बैटरी आप ऐसे लैच खोल के अपना बैटरी लगा नई बैटरी लगा सकते थे, बैटरी रिप्लेस करना बहुत ही आसान था। लेकिन अब यूनिबॉडी डिजाइन आ गया है और आप बैटरी बदलवानी हो तो टेक्नीशियन के पास ले जाना पड़ता है, सर्विस सेंटर के पास ले जाना पड़ता है, वो सब सारी चीज़ें करनी पड़ती है। राइट टू रिपेयर कह लो, भारत में राइट टू रिपेयर का दौर चल रहा है और यूरोपियन यूनियन चाहती है कि रिमूवेबल बैटरी हो, तो आने वाले कुछ सालों में आईफोन में भी शायद आपको रिमूवेबल बैटरी देखने को मिले, जो कि मतलब दुनिया बदल जाएगी। आपको मालूम है आईफोन की बैटरी लाइफ इतनी नहीं होती, नए आईफोन की भी लेट्स फेस इट नहीं होती, लेकिन अगर रिमूवेबल बैटरी हो जाए तो रिमूवेबल हो जाए तो लोग क्या तीन चार बैटरी लेके घूम सकते हैं, उससे तो पूरा स्मार्टफोन इंडस्ट्री बदल जाएगी, ट्रस्ट मी। सो ये चीज़ें होती हुई दिख रही हैं और शायद बहुत जल्दी हो भी जाएं। अगली खबर आ रही है amazon से कि एक आदमी ने नब्बे हजार रुपए का एक camera lens ऑर्डर किया और उसको camera lens तो नहीं मिला, उसको इस पैकेज में quinoa सीड्स मिले। quinoa एक तरह का अनाज होता है जो कि सुपर फूड कहा जाता है, जिसमें कंप्लीट प्रोटीन पाया जाता है। ये कुछ चुनिंदा ऐसे वेजिटेरियन फूड्स में से होता है जिसमें कंप्लीट प्रोटीन पाया जाता है। सो, uh, बहुत अच्छी चीज़ है, बट नब्बे हजार रुपए का quinoa इतना सा काफ़ी महंगी चीज़ है। इस चीज़ को रिपोर्ट करते हुए उसने ट्विटर पे कहा कि भाई मैंने camera lens मंगाया, मुझे quinoa क्यों भेज दिया आपने? तो बोले हम इसके ऊपर तफ्तीश कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, अब इन्वेस्टिगेशन वगैरह चल रही होगी and I am pretty sure कि amazon इसको रिजॉल्व कर देगा। बट ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। पहले तो फ्लिपकार्ट ही बदनाम था ऐसी चीज़ों में कि यार रिन बार की टिकिया मिल रही है, हमाम साबुन मिल रहा है, जो भी मिल रहा भाई, जो मंगाते हो वो नहीं मिलता है भाई, साबुन टिक्की पत्थर ईंट मिलते हैं। अब amazon के साथ भी ये हो रहा है तो ये काफ़ी सोचने वाली बात है। तो इससे बचने के लिए मैं यही रिकमेंड करता हूँ यार, जब भी कोई प्रोडक्ट आता है तो उसे जब आप खोलते हैं तो कैमरा के सामने वीडियो लगाकर ओपन करें। कोई महंगी चीज़ आ रही है तो जैसे आप कैमरा लगा दीजिए और उसके सामने आप उसको पैकेज को दिखाइए, इंटैक्ट है, अभी आया है, मैं इसे खोल रहा हूँ, उसको अनबॉक्स कीजिए, जो भी निकले वो आपका। अब जो नहीं निकला तो आपके पास प्रूफ रह जाएगा, आप उसे प्रेजेंट कर सकते हैं, अपना पूरा रिफंड ले सकते हैं, कॉम्पनसेशन भी ले सकते हैं। सो ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो दोस्तों ये थे टेक्नोलॉजी के अपडेट्स, क्या चल रहा है टेक्नोलॉजी की दुनिया में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.